Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए सिंगल कलर में knitting pattern लेकर आई हूँ। इस पैटर्न को आप स्वेटर पे यूज़ कर सकते हैं, कार्डिगन, जैकेट बना रहे हैं तो उस पर भी यूज़ कर सकते हैं। इस design को आप cap के लिए, शॉल के लिए, मफलर के लिए और ब्लैंकेट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। रॉन्ग साइड से देखिए इस तरीके का दिखाई देता है। बहुत ही ईजी knitting pattern है और तकरीबन सभी कलर पर अच्छा लगता है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इस design को बहुत ही ईजिली बना लेंगे। तो हम आज इस वाले design को बनाना सीखेंगे और ये design बहुत है इजी बनाना। तो चलिए शुरू करते हैं हम इस design का ऊन और निडल देखने से। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल कॉटन वूल लिया है, आप कोई भी पसंदीदा वूल ले सकते हैं। फंदे देखेंगे तो यहाँ पर हमें थ्री के मल्टीपल में आ, फंदे ले लेने हैं। किसी भी स्टिच को ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि ओनली थ्री के मल्टीपल में आपको स्टिच लेना है प्लस में टू एच के लिए। बॉर्डर बनाने के बाद राइट साइड से रो वन बिनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट रो बिनेंगे, फर्स्ट रो आप राइट साइड से बॉर्डर बनाने के बाद शुरू करेंगे। तो पहले फंदे को आप हमेशा की तरह स्लिप करेंगे। तीन फंदों का design है तो तीन फंदों में से आपको क्या करना है, सबसे पहले ऊन को पीछे करना है और इसके बाद देखिए दो फंदे जो हमारे पीछे वाले हैं उन्हें ऐसे मोड़ते हुए आगे की तरफ लाना है और एक फंदा जो है वो मोड़ते हुए पीछे की तरफ लेके जाना है। वापस से हमें नीडल पे फंदों को लेना है और फंदों को सीधा बिनना है। देखिए दो और तीसरा फंदा, तो तीन फंदे हमने सीधे बिन दिए इस तरीके से। अब हम फिर से तीन फंदे रिपीट करेंगे। देखिए ये हमारे तीन फंदे हैं। राइट साइड के नीडल से आपको लेफ्ट नीडल के टू स्टिच को घुमाते हुए आगे की तरफ लाना है। देखिए दो फंदे जो आपके तीन फंदों में से दो फंदे पीछे वाले जो हैं उनको आपको आगे की तरफ लाना है और एक फंदा आपका जो आगे है उसे पीछे की तरफ लेके जाना है और फिर तीनों फंदों को आपको सीधा बिन देना है। देखिए इस तरीके से एक और उसके बाद दूसरा फंदा हम बिनेंगे जो हम आगे की तरफ लाए थे और उसके बाद तीसरा फंदा हम बिनेंगे जो हम पीछे की तरफ लेके गए थे। अब हम फिर से तीन फंदों को रिपीट करेंगे। देखिए ये तीन फंदे आपको दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहले हमें राइट साइड की नीडल से जो पीछे वाले दो फंदे हैं उसे इस तरीके से देखिए लेना है और घुमाते हुए आगे की तरफ लाना है और एक फंदा जो हमारा आगे वाला था इसे पीछे की तरफ लेके जाना है। अब इन तीनों फंदों को हमें सीधा भी लेना है। देखिए दोनों नीडल पे फंदे चढ़ाए और देखिए एक बार एक फंदे को सीधा बिना, फिर दूसरे फंदे को सीधा बिना और फिर तीसरे फंदे को सीधा बिना, इस तरीके से देखिए। अब आपको फिर से यही तीन फंदे रिपीट करने। ये देखिए ये वाले तीन फंदे हैं। राइट साइड की नीडल से लेफ्ट नीडल के दो स्टिच जो हैं उनको हमें आगे की तरफ लाना है और जो हमारा पहला फंदा है, पहला स्टिच है, उसे पीछे की तरफ लेके जाते हुए तीनों फंदों को आपको सीधा बिन लेना है। देखिए एक, दो और तीन।
तो आपको रो वन में राइट साइड की जो फ़र्स्ट रो रहेगी आपकी, वो पूरी आपको इसी तरीके से रिपीट करनी है। दो फंदों को तीन फंदे आपके design के होंगे, जिसमें आपको दो फंदों को घुमाते हुए आगे की तरफ़ लाना है और जो पहला फंदा होगा उसे घुमाते हुए तीसरे नंबर पर लेके जाना है और तीनों फंदों को सीधा सीधा बिन देना है। देखिए इस तरीके से यहाँ पर ऐसे हमने बिना। अब हम फिर से यही तीन फंदे रिपीट करेंगे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर किया कीजिए। अगर कोई design आपको नहीं समझ में आ रही है या कोई फंदा आपको समझ में नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझसे पूछिए, मैं ज़रूर आपको बताऊंगी। यहाँ पर हम रो वन बिन रहे हैं अपना knitting pattern की और राइट साइड से तीन फंदों पे हम design को बना रहे हैं। देखिए इस तरीके से आपको तीनों फंदों को सीधा बिन लेना है। यही तीन फंदे आपको रिपीट करते जाना है। ये जो design है इसको आप अगर लाइट कलर में बनाते हैं तो क्रीम कलर में बनाइए, बड़ा ही प्यारा लगता है। अगर लाइट ग्रीन में बनाएंगे वो भी अच्छा लगेगा, पिंक कलर में अच्छा लगता है। अगर आप बेबी बॉय का बना रहे हैं कोई स्वेटर या जैकेट तो आप इसे स्काई ब्लू कलर में बनाइए, बहुत ही प्यारा design बनकर आता है। काफ़ी गफ design है। लास्ट के तीन फंदों को भी हमें उसी तरीके से बिन लेना है। दो फंदे आगे करेंगे, एक फंदा पीछे करेंगे और तीनों ही फंदों को सीधा बिन लेंगे। तो यहाँ पे हमारी रो वन जो है राइट साइड की, वो हमने यहाँ पर देखिए अपनी फंदों को बिनते हुए कंप्लीट कर लिया है और एच के फंदे को सीधा बिनेंगे। रो सेकंड पे आएंगे। रो सेकंड जो है वो हमारी रॉन्ग साइड की रो आएगी, उल्टी सलाई आएगी हमारी रॉन्ग उल्टी तरफ और इसे हमें बिनना है। आपको फंदों को उल्टा बिनते हुए इसे कंप्लीट कर लेना है। देखिए नॉर्मल जैसा हम उल्टा बिनते हैं रॉन्ग साइड की तरफ, उसी तरीके से आपको इसे उल्टा उल्टा बिन लेना है। देखिए ऐसे तो सभी फंदों को उल्टा बिन के आपको कंप्लीट कर लेना है। ये सेकंड रो हमारी रॉन्ग साइड की पूरी रो को आपको इसी तरीके से बिन लेना है। अगर आप इस design को बेबी गर्ल फ्रॉक पे बना रहे हैं तो आप इसे पिंक कलर में बनाइए या फिर आप इसे नेवी कलर में बनाइए, बहुत ही प्यारा लगता है। बिल्कुल स्काई ब्लू कलर में बहुत अच्छा आता है, ग्रीन सी कलर में बहुत अच्छा आता है। आप इसे पिस्ता कलर में बना सकते हैं, बहुत अच्छा बनकर आता है। तकरीबन लाइट कलर में ये सभी जो लाइट कलर होते हैं उनमें इस टाइप का जो design होता है वो बहुत अच्छा लगता है। स्टिचेबल design बिल्कुल नहीं है तो आपको इसमें अगर आपका हाथ टाइट है तो इसमें आपको चार या छः फंदे आपको इसमें एक्स्ट्रा ही लेने होंगे। तो यहाँ पे हमारी रॉन्ग साइड की जो रो है वो हमने उल्टा बिनकर कंप्लीट कर ली और ये जो knitting pattern है ये देखिए इस तरीके से हमारा आएगा। रॉन्ग साइड की रो कंप्लीट करने के बाद हमारा जो design है वो इस तरीके से आएगा। टू रो रिपीट pattern है, दो सिलाइयों का design है, बस आपको यही दो सिलाइयाँ कंटिन्यू बिनते जाना है तो आपका बहुत ही प्यारा बहुत ही ईजी design बनकर आ जाएगा। अगर आप बिगनर हैं और कोई छोटा प्रोजेक्ट बना रहे हैं, जैसे कैप या अगर कोई हाफ स्वेटर बना रहे हैं तो उस पर आप इस डिज़ाइन का यूज़ कर सकते हैं। आपको सीखने में आसानी रहेगी और बनाने में भी। I hope आपको डिज़ाइन अच्छे से समझ में आया होगा और पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।